दोस्तों, इस लेसन में हम लोग Unity के हवाले से बात करने वाले हैं और Unity जो है ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है डिज़ाइन का। तो चलें एक्सप्लोर करते हैं Unity को। जब हम अपने डिज़ाइन के अंदर एलिमेंट्स को कुछ इस तरह से अरेंज करते हैं और प्लेस करते हैं कि वो आपस में मिल के एक कंप्लीटनेस की फीलिंग देते हैं, एक होल की फीलिंग देते हैं रादर देन पार्ट्स की फीलिंग देने के, तो हम कहते हैं कि हमारे डिज़ाइन के अंदर Unity मौजूद है। Unity का आप लोगों को मालूम है वैसे भी जो मतलब है वो यकजहती है। आप लोगों ने सुन रखा होगा कि the whole is greater than the sum of its parts, यानी कि जब हम किसी चीज़ को ओवरऑल देखते हैं तो उसको टुकड़ों में देखने की बजाय जो हमें उसकी पिक्चर मिलती है वो बेहतर मिलती है। जब हम किसी इमारत को देखते हैं तो हम कहते हैं कि ये एक बिल्डिंग है, हम कभी भी ये नहीं कहते कि ये ईंटों का एक मजमुआ है। तो लिहाजा हम हमेशा होल की तरफ यानी कि कंप्लीटनेस की तरफ जो है वो जाते हैं और इसी से हमारे डिज़ाइन में भी इम्प्रूवमेंट पैदा हो सकती है। दोस्तों, ये इमेज आप लोग एक देख रहे हैं, इस इमेज को देख के आप लोगों के जहन में क्या आता है? इस इमेज के अंदर Unity का जो प्रिंसिपल है वो अप्लाई हुआ हुआ है। डिफरेंट कलर्स की पेंसिल्स हैं, कलर पेंसिल्स हैं और उनको अरेंज किया गया है। उनको कुछ इस तरह से अरेंज किया गया है कि वो ओवरऑल जो एक पूरा इमेज है वो Unity जो है वो शो कर रहा है। यानी कि वैसे तो बहुत सारी पेंसिल्स हैं और तमाम के कलर्स भी डिफरेंट हैं, तो उनको तो अलग-अलग दिखना चाहिए, लेकिन जब हम इस विजुअल को देखते हैं तो पहली बार देखने में ही हमारा ध्यान उन तमाम पेंसिल्स के डिफरेंट कलर्स की तरफ नहीं जाता, बल्कि उनके इकट्ठे इस तरह से प्लेस होने से हमारा ध्यान जो है वो सिर्फ इस चीज़ की तरफ जाता है कि ये कलर पेंसिल्स की एक अरेंजमेंट है। दोस्तों, यही होती है Unity. अच्छा, Unity से बेसिकली हमारे डिज़ाइन के अंदर ऑर्डर और ऑर्गेनाइजेशन पैदा होता है। और इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बताता चलूँ कि Unity जो है ये आम तौर पे पैदा होती है रेपिटेशन से। जब आप किसी भी एलिमेंट को रिपीट करते हैं तो उसी की मदद से आप Unity जो है वो अपने डिज़ाइन में प्रोड्यूस कर पाते हैं। लेकिन वो रेपिटेशन इस तरह की होनी चाहिए कि वो जो ओवरऑल इमेज है वो एक सिंगल इमेज की शक्ल जो है वो इख्तियार कर जाए।
Unity से एक और जो फ़ायदा होता है वो ये होता है कि हमारे डिज़ाइन के अंदर क्लटर यानी कि मेस कम हो जाता है। बेशक हमारे डिज़ाइन में जितने मर्जी एलिमेंट्स मौजूद हों, लेकिन जब वो ओवरऑल एक यूनिफाइड और एक सिंगुलर एलिमेंट के तौर पे सामने आते हैं तो फिर हमारे डिज़ाइन में खूबसूरती आ जाती है, क्लैरिटी आ जाती है। Unity को समझने के लिए ये मशहूर आर्टिस्ट वैन गो की एक बहुत ही मशहूर ज़माना पेंटिंग स्टारी नाइट को देखते हैं। दोस्तों, इस पेंटिंग को अगर आप गौर से देखें तो इसके अंदर जो स्पाइरल ब्रश स्ट्रोक्स लगाए हुए हैं वैन गो ने, वो और फिर जो कलर की उसने जो थीम सेलेक्ट की हुई है, कूल कलर्स को जिस तरह से उसने यूनिफाइड वे में यूज़ किया हुआ है, इससे ओवरऑल पूरी पेंटिंग में एक Unity का जो तासुर है वो पैदा होता है। और वैसे तो काफ़ी एलिमेंट्स इस पेंटिंग के अंदर मौजूद हैं, लेकिन ओवरऑल एक बहुत यूनिफाइड लुक जो है वो इस पेंटिंग के अंदर आती है। अच्छा, चलें कुछ थोड़े से देख लेते हैं कि किन तरीकों से हम Unity जो है वो मज़ीद एक्सप्लोर करते हैं कि किस तरह हम Unity पैदा कर सकते हैं अपने डिज़ाइन में। दोस्तों, ये देखें कुछ स्क्वायर्स जो हैं वो यहाँ पे प्लेस किए हुए हैं एक विजुअल के अंदर, और आप देख सकते हैं कि क्योंकि ये स्क्वायर्स हैं और सारे के सारे सिमिलर शेप हैं, तो इनकी सिमिलैरिटी की वजह से इस ओवरऑल इस इमेज के अंदर एक Unity की फील जो है वो पैदा हो रही है। अच्छा, इसी तरह से अगर ये सर्कल्स का ये विजुअल हम देखें तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सर्कल जो हैं वो कंटिन्यू हो रहे हैं, यानी एक सर्कल उसके बाद एक, उसके बाद एक, उसके बाद एक। ये जो कंटिन्यूएशन है किसी भी एलिमेंट की, इससे भी हमें Unity अचीव होती है हमारे डिज़ाइन के अंदर। ये एक और विजुअल देखते हैं, रिपीट किया गया है एक ही शेप को, एक ही ऑब्जेक्ट को, लेकिन कुछ इस तरह से खूबसूरत तरीके से रिपीट किया गया है कि ओवरऑल जब हम उसको देखते हैं तो हमें जो तासुर मिलता है वो ये मिलता है कि एक सिंगुलर एलिमेंट जो है वो हम देख रहे हैं, ना कि ये कि हम बहुत सारे डिफरेंट एलिमेंट्स जो हैं उनको अलग-अलग देख रहे हैं। और यही बेसिकली Unity का असूल भी है। अच्छा, graphic design के हवाले से जब हम बात करते हैं तो नज़र दौड़ाते हैं, एक मशहूर ज़माना गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनी है, उसका ये एक लोगो है। और इस लोगो के अंदर अगर हम गौर करें तो हम देख सकते हैं कि सर्कल्स को प्लेस किया गया है और कुछ इस तरह से प्लेस किया गया है कि ओवरऑल जो है वो एक बहुत यूनिफाइड और एक बहुत सिंगुलर एलिमेंट के तौर पे हम इस लोगो को देख सकते हैं। और यही इस लोगो की बेसिकली डिज़ाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से पहचान भी बनी पूरी दुनिया के अंदर। अच्छा जी, एक आखिरी एग्जांपल देखते हैं पोस्टर की। ये एक बहुत ही फेमस मूवी का पोस्टर है। इसके अंदर अगर हम देखें तो हम बहुत ही आसानी से जज कर सकते हैं कि हमें एक स्वान नज़र आ रहा है, एक जानवर का विजुअल है और उसके अलावा और बहुत सारे कुछ विजुअल एलिमेंट्स जो हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। टेक्स्ट भी उसके साथ प्लेस किया गया है टाइटल के तौर पे बहुत ही खूबसूरत तरीके से एलिगेंट वे में। लेकिन ओवरऑल टेक्स्ट और जितने भी विजुअल्स हैं उनकी प्लेसमेंट और अरेंजमेंट कुछ इस किस्म की है कि ओवरऑल जो पोस्टर है वो बिल्कुल एक सिंगल इमेज के तौर पे हमारे सामने आता है। वो हमें उसमें सारा कुछ बिखरा बिखरा नहीं लगता, बल्कि बिल्कुल एक जगह पे इकट्ठा हमें फील होता है। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि Unity जो है ये कितना अहम प्रिंसिपल है और इसके ज़रिए हम अपने डिज़ाइंस के अंदर कितनी खूबसूरती ऐड कर सकते हैं, कितना इंटरेस्ट ऐड कर सकते हैं। तो आप लोगों ने Unity को जो है वो एक्सप्लोर करना है। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेसन में एक और प्रिंसिपल लेके मैं आपके लिए हाजिर होऊंगा।